हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel AYURVEDIC TIPS में आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा आयुर्वेदिक उपाय बताने जा रहा हूं जिसको अपनाने से 50 साल का व्यक्ति भी 20 साल का जवान बन जाएगा, अगर वो इसे सही ढंग से और नियमित रूप से सेवन करता है। तो प्रयोग को बताने से पहले मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज ही से सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही में दोस्तों, नीचे दिए गए बेल आइकन को आप दबाना ना भूलें, ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, आयुर्वेद में ऐसे बहुत से प्रयोग हैं जिनको अगर सही ढंग से सेवन किया जाए तो एक 50 साल का व्यक्ति भी 20 साल के नौजवान युवा की तरह बन जाएगा, उसमें फिर से वही ताकत और जवानी लौट आएगी। तो आज एक ऐसा ही प्रयोग मैं आपको बताने जा रहा हूं जिसको सेवन करने से 50 साल का व्यक्ति भी युवा बन सकता है। बस इसको सही ढंग से नियमित रूप से प्रयोग करना है। तो इस, इसके लिए आपको चाहिए लहसुन और दूध। जी हाँ, सिर्फ ये दोनों ही चीजें आपको चाहिए। तो करना क्या है, सबसे पहले आप लहसुन की एक कली को लेकर इसे छील लें। छीलने के बाद आप इसे 250 एम एल दूध में डालकर दूध को गर्म करें। इसे आप तब तक गर्म करें जब तक ये आधा शेष ना रह जाए। आधा दूध शेष रहने पर इसको सेवन करें और लहसुन को चबा चबा कर खूब अच्छी तरह से चबा चबा कर इसको खा लें आप। इस प्रयोग को आप नियमित रूप से प्रयोग करते रहें। लगभग कुछ ही दिनों के बाद आपको इसका चमत्कारी असर देखने को मिलेगा। सेवन करने वाले व्यक्ति को ये खुद महसूस होगा कि उसमें पहले से कितना अंतर आया है। इस प्रयोग को स्त्री व पुरुष दोनों ही सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत ही चमत्कारी प्रयोग है, आप भी इसको आजमाएं और इसका लाभ उठाएं। आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मुलाकात होगी आपसे कुछ अन्य आयुर्वेदिक नुस्खों को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।